Hello Dosto, स्वागत है आपका मैं इस नए यूट्यूब video में। दोस्तों काफ़ी समय बाद मैं आपके लिए video लेके आ रहा हूँ, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से अभी बिजी था अपने एक दूसरे काम के अंदर, तो अभी जाके फ्री हुआ हूँ, तो सोचा क्यों ना वापस आप लोगों के लिए पूरी एक सीरीज़ जो मैंने स्टार्ट करी थी 5 वे ऑफ अर्निंग, उसको कंटिन्यू किया जाए। तो आज के इस video के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ कंटेंट क्रिएशन के बारे में। देखो कंटेंट क्रिएशन आज की डेट में मतलब देखा जाए तो हर कोई करना चाहता है, हर कोई youtube के ऊपर वीडियोस बनाना चाहता है, हर कोई facebook के ऊपर वीडियोस बनाना चाहता है, मतलब किसी भी तरीके से जैसे कंटेंट क्रिएशन करके अर्निंग करना चाहता है। तो उसके तरीके क्या-क्या है और जो कंटेंट क्रिएटर्स जिनको आप फॉलो करते हो या जिनके आप वीडियोस देखते हो वो कितना पैसा कमा लेते हैं और कंटेंट क्रिएशन से किस-किस तरीके से पैसा कमाया जा सकता है। सिर्फ एक वे ही नहीं है कि आप youtube पे, facebook पे या मतलब किसी भी social media प्लेटफॉर्म के ऊपर video अपलोड कर दो, वहाँ से जो मोनेटाइजेशन से पैसा आता है सिर्फ वही नहीं, उसके अलावा और भी ज़्यादा ये वहाँ पे अब आपके पास ऑप्शंस खुल जाते हैं। और मेरा मानना है जो एड रेवेन्यू है ना वो तो कंसिडरेबल भी नहीं है, मतलब जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स का हैं या फिर जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो कि काफ़ी बड़े लेवल पे जा चुके हैं, उन लोगों के लिए यूट्यूब मनी तो वैल्यू ही नहीं करती है, क्योंकि उनको कंटेंट क्रिएशन की वजह से दूसरी जगह से ही काफ़ी अच्छा पैसा मिल जाता है। अभी हम किसी भी एक यूट्यूबर को ले लेते हैं, जैसे जो व्लॉगिंग में सबसे नंबर 1 पे अभी कौन चल रहा है, सौरभ जोशी। अगर सौरभ जोशी व्लॉग की बात करूँ मैं आपको, तो यहाँ पे आप देखोगे अगर सोशल ब्लेड डॉट कॉम जो वेबसाइट है वहाँ पे जाके आप सर्च करते हो तो आपको रेवेन्यू पता चलता है कि इतने व्यूज़ आते हैं तो इतनी अर्निंग होती है, लेकिन वो एग्जैक्ट अर्निंग नहीं है। उसके लिए मैं एक सेपरेट video बना चुका हूँ कि किसको कितनी ई सी पी एम मिलती है, जिस कैटेगरी का कंटेंट है उस कैटेगरी के अंदर क्या ई सी पी एम मिलती है, वो तुम वहाँ से जाके देख लेना। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कंटेंट क्रिएशन के अंदर कि जैसे सौरभ जोशी जो कि व्लॉग बनाते हैं, डेली लाइफस्टाइल व्लॉग्स हो गए, तो उनकी जो अर्निंग है वो कहाँ से है, उनकी अर्निंग है youtube के एड रेवेन्यू से, facebook के एड रेवेन्यू से। लेकिन वहीं बात करें दूसरी तरफ एक टेक चैनल की जो कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, जैसे टेक बर्नर है। अब वो टेक वीडियोस बनाते हैं मोबाइल से रिलेटेड या फिर कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ गए जो कि काफ़ी ज़्यादा टेक से रिलेटेड है, उस तरीके के वीडियोस बनाते हैं। तो उनको क्या होता है, उस चीज़ को प्रमोट करने का ही पैसा मिलता है। तो जो भी मोबाइल है वो मोबाइल कंपनी उनको मोबाइल भी भेजेगी, साथ में कुछ अमाउंट भी देगी कि आप हमारे प्रोडक्ट का रिव्यू करो। तो उनके लिए यूट्यूब रेवेन्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट या फिर यूट्यूब रेवेन्यू से ज़्यादा उनके लिए बेनिफिशियल क्या है, जो प्रमोशंस आते हैं। तो कंटेंट क्रिएशन से आपको क्या-क्या फ़ायदा है, पहला तो आपको एड रेवेन्यू मिल जाएगा, सेकंड एड रेवेन्यू से भी ज़्यादा है स्पॉन्सरशिप्स। अगर आपका स्पॉन्सरशिप आने लगती है ना तो ये देख लो कि जैसे आपको youtube से पूरे महीने के अंदर अगर आप पचास हज़ार साठ हज़ार रुपये कमा रहे हो तो आप स्पॉन्सरशिप से उसी टाइम के अंदर उन्हीं वीडियोस के अंदर लगभग 2 से 3 लाख रुपए कमा लोगे। डिटेलिंग पे video सब चीज़ के आएंगे, आपको एक एक चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, क्योंकि मेरा भी एक और चैनल है अभिषेक मोटो के नाम से, जिसको आप जाके सर्च कर सकते हो, जो ऑटोमोबाइल सेक्टर का चैनल है। अभी वहाँ पे मेरे पास भी स्पॉन्सरशिप्स आती है, तो जो यूट्यूब रेवेन्यू है उससे ज़्यादा रेवेन्यू मेरा स्पॉन्सरशिप से आता है। तो वो चैनल जो मैंने क्रिएट किया वो अभी लगभग 2.5 लाख के आसपास सब्सक्राइबर्स है उसके, तो उसके भी पूरी केस स्टडी आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। बाकी कंटेंट क्रिएशन करने से बेनिफिट क्या है, आप youtube पे अपलोड कर सकते हो, वही video आप facebook पे अपलोड कर सकते हो, वही आप video आप इंस्टाग्राम पे अपलोड कर सकते हो, वही video different different social media platform पे जाएगा और आपका टाइम एक बार लगा, video बनाने का टाइम एक बार लगा, एडिटिंग का टाइम एक बार लगा, थंबनेल बनाने का टाइम एक बार लगा, लेकिन जब आप मल्टीपल social media platforms के ऊपर इसको लिस्ट करते हो या फिर अपलोड करते हो तो वहाँ से आपका एड रेवेन्यू ऑटोमेटिकली ज़्यादा जनरेट होता है, स्पॉन्सरशिप भी आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है। वहीं कंटेंट क्रिएशंस के अंदर आप एफिलिएट के थ्रू भी पैसा कमा सकते हो। एफिलिएट के थ्रू कैसे पैसा कमाया जा सकता है तो आपको बता दूं, मेरा जो दूसरा चैनल है उसके ऊपर मैं एक प्रोडक्ट को प्रमोट करता हूं, या फिर अब मैं कहूं कि मेरे पास काफ़ी सारे मेरे प्रोडक्ट्स हैं जो कि अमेजोन पे लिस्ट है, फ्लिपकार्ट पे लिस्ट है, तो मैं अपने जो प्रोडक्ट्स हैं ना उन्हीं का प्रमोशंस करके ही पैसा कमाता हूँ। जैसे उनका प्रमोशन करता हूँ, उसके ऊपर सेल्स आती है तो वहाँ से अर्निंग हो जाती है। सेकंड एफिलिएट भी है। मान लो अगर आपका कोई प्रोडक्ट नहीं है, आप अमेजोन फ्लिपकार्ट प्रोडक्ट सेल नहीं करते, लेकिन जो भी आप चीज़ यूज़ कर रहे हो, जैसे मैं जो कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, जो माइक यूज़ कर रहा हूँ, उन सभी के लिंक्स मैं अपने अगर video के डिस्क्रिप्शन में देता हूँ ना, तो जितनी भी मेरी ऑडियंस है, मान लो मेरा जो video है वो दस हज़ार गया, बीस हज़ार गया, उसमें से एक परसेंट लोग, मतलब सौ, दो सौ या तीन सौ लोग भी वहाँ पे उस लिंक पे क्लिक करते हैं और फिर लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ भी परचेस करे, चाहे वो अमेजोन से हो चाहे वो फ्लिपकार्ट से हो, उसका कुछ ना कुछ रेवेन्यू मुझे मिलेगा, मतलब कुछ का कुछ ना कुछ एफिलिएट मुझे मिलेगा। तो कंटेंट क्रिएशन से आप एफिलिएट के थ्रू भी पैसा कमा सकते हो। तो ये तो हो गई देखो कंटेंट क्रिएशन से कैसे पैसा कमाया जा सकता है। अब कंटेंट क्रिएशन करना कैसे है उसके लिए डेडिकेटेड video लेके आऊँगा। बाकी मैं आपको बता दूँ, आपको शुरुआत करनी है ना तो शुरुआत आप नॉर्मल आपका जो भी मोबाइल है उसी मोबाइल से शुरुआत करो। धीरे धीरे जैसे आप काम करते रहोगे ना, ऑटोमेटिकली आपको समझ में आने लग जाएगा कि यार इसके अंदर ये इंप्रूव किया जा सकता है, इसके अंदर वो इंप्रूव किया जा सकता है, और इसी तरीके से धीरे धीरे आप एक अच्छे लेवल पे पहुंच जाओगे। तो ये था मेरा आज का video जहां पे मैंने आपको कंटेंट क्रिएशन के बारे में बताया है कि कंटेंट क्रिएशन से कैसे पैसा कमाया जा सकता है। I hope आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलता है आपसे अगले video में, धन्यवाद।